hemchand yadav विश्वविद्यालय दुर्ग, जिसको आप durg university के नाम से भी जानते हैं, यहाँ पे आपको बता दें कि दुर्ग विश्वविद्यालय के द्वारा जो annual exam form है, ठीक है, ऑनलाइन आवेदन करने की जो डेट है, साथ ही उसकी जो फीस प्रक्रियाएँ हैं, उन सब की जानकारी यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है दुर्ग विश्वविद्यालय के द्वारा, जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड की गई है। तो वीडियो के अंत तक बने रहे। यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें तो दुर्ग विश्वविद्यालय के द्वारा पहली बार ऐसा किया जा रहा है कि जो रेगुलर के स्टूडेंट हैं उनके लिए अलग से exam form और जो प्राइवेट के यूजी और पीजी दोनों के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए अलग से exam form की डेट यहाँ पे दी गई है। वीडियो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे कि जो रेगुलर स्टूडेंट है, केवल रेगुलर, ठीक है, यहाँ पे आप ध्यान देंगे कि 1 जनवरी 2022 से 10 जनवरी 2022 तक केवल जो रेगुलर स्टूडेंट हैं, ठीक है, भूतपूर्व यानी कि एक्स स्टूडेंट और सप्ली के स्टूडेंट 1 जनवरी 2022 से 10 जनवरी 2022 तक अपना जो आवेदन है वो नहीं भर पाएंगे, ठीक है। इस तिथि को यानी कि 1 जनवरी 2022 से 10 तारीख तक जो है रेगुलर के स्टूडेंट ही अपना ऑनलाइन आवेदन फॉर्म फिल कर पाएंगे, ठीक है। जो प्राइवेट के स्टूडेंट हैं उनके लिए अलग से डेट है। यहाँ पे आप स्क्रीन पर सीरियल नंबर 2 को देख पा रहे होंगे। 11 जनवरी 2022 से 25 जनवरी 2022 तक जो प्राइवेट के स्टूडेंट हैं, चाहे वो M A, M S C, M com के प्राइवेट स्टूडेंट हो और यूजी कक्षाओं के B A, B S C, B com, B C A, ये कक्षाएं के जो स्टूडेंट हैं प्राइवेट के लिए जो अप्लाई करना चाहते हैं वो 11 जनवरी से 25 जनवरी तक जो अपना आवेदन है वो फिल कर पाएंगे, ठीक है। और उसके पश्चात भी यदि कोई स्टूडेंट हैं वो आवेदन करने से चूक जाते हैं तो उनके लिए विलंब शुल्क के साथ 26 जनवरी 2022 से 30 जनवरी 2022 तक सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ आवेदन कर सकते हैं। और इसमें जो रेगुलर और प्राइवेट दोनों के स्टूडेंट जो हैं जो आवेदन नहीं कर पाए हैं वो कर पाएंगे, ठीक है। I hope कि आप दिए हुए डेट में ही आवेदन कर लें ताकि किसी तरह से आपको कोई परेशानी ना हो, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पे, यदि आपके exam form में कोई मिस्टेक हो जाता है, त्रुटि हो जाता है, तो उसको आप यूनिवर्सिटी जाके भी सुधरवा सकते हैं। साथ ही आपके, आपने जिस महाविद्यालय में आवेदन किया है, परीक्षा फॉर्म जिस महाविद्यालय से अप्लाई किया है, वहाँ उस महाविद्यालय में जाकर भी आप अपना जो फॉर्म है वो करेक्शन करवा सकते हैं। इसके लिए आप यदि अपने महाविद्यालय से फॉर्म करेक्शन करवाते हैं तो वो बिल्कुल निःशुल्क होगा। और यदि आप यूनिवर्सिटी जाके अपना जो आवेदन है वो करेक्शन करवाना चाहते हैं तो यूनिवर्सिटी में आपको एक सौ बीस रुपये का जो शुल्क है वो पे करना होगा। और आवेदन करेक्शन की जो डेट है वो 31 जनवरी 2022 से 4 फरवरी 2022 तक उपलब्ध रहेंगे। ठीक है, यहाँ पे आपकी जो हार्ड कॉपी है, जो आवेदन आपने फिल किया है, चाहे वो आप रेगुलर के स्टूडेंट हो, प्राइवेट को, एक्स स्टूडेंट या सप्ली के स्टूडेंट हो, 5 फरवरी 2022 तक अपना जो आवेदन फॉर्म है उसको आपको अपने महाविद्यालय में, जिस महाविद्यालय में आपने फॉर्म आवेदन किया है वहाँ पर जमा करना होगा। ठीक है, आगे आपको फ़ीस की भी जानकारी दी गई है। उससे पहले आपको यह जानना आवश्यक है कि यूनिवर्सिटी के द्वारा आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं जिसको आपको जानना अति आवश्यक है। तो यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शंस आपको जानना आवश्यक है उसकी इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पे आपको दे रहे हैं कि आप जो आवेदन फॉर्म है वो आप किस प्रकार से फिल करेंगे। तो यहाँ पे आप विशेष ध्यान से बातों को सुनिए, इंस्ट्रक्शन को समझिए, ताकि आपको आगे चलकर किसी भी तरह से परेशानी ना हो। ठीक है, यदि आप फर्स्ट ईयर के रेगुलर स्टूडेंट हैं तो आपने जिस यूज़र आईडी पासवर्ड से नामांकन फॉर्म फिल किया है उसी यूज़र आईडी पासवर्ड की मदद से आप अपना exam form फिल करेंगे। ठीक है, और यदि आप सेकंड ईयर फाइनल ईयर के रेगुलर स्टूडेंट हैं तो पूर्व में यानी कि अपनी पिछली कक्षा में पिछले साल आपने जिस यूज़र आईडी पासवर्ड की मदद से exam form डाला था उसी यूज़र आईडी पासवर्ड की मदद से इस बार भी आप अपना आवेदन जो है वो फॉर्म फिल करेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं प्राइवेट स्टूडेंट के लिए। तो यदि आप प्राइवेट स्टूडेंट हैं, फर्स्ट ईयर के लिए है, तो आपका जो है वो न्यू रजिस्ट्रेशन होगा इस बार। ठीक है, यदि आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तब। और यदि आप सेकंड ईयर फाइनल ईयर या M A M S C M com के फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं तो आपको पूर्व में यानी कि पिछले साल जिस यूज़र आईडी पासवर्ड की मदद से आपने exam form फिल किया था उसी यूज़र आईडी पासवर्ड की मदद से आप इस वर्ष भी अपना exam form जो है वो फिल करेंगे। ठीक है, न्यू करेक्ट जो न्यू रजिस्ट्रेशन है वो ना करें क्योंकि बाद में रिज़ल्ट जो है वो रुक जाती है। तो पूर्व के यूज़र आईडी पासवर्ड की मदद से ही आप अपना फॉर्म फिल करें। इस इस तरह से अगर आप फॉर्म फिल करते हैं तो आपको किसी तरह से परेशानी नहीं होगी। ठीक है, और यहाँ पे चलिए आपको आगे और जो भी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं वो बता दें। तो यदि आपको फॉर्म फिल करने में कोई और प्रॉब्लम आती है तो यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ की हेल्पलाइन नंबर दी हुई है, साथ ही मेल आईडी है, इसमें आप प्रातः ग्यारह बजे से शाम पाँच बजे तक आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे कुछ और विशेष फीस लगेंगे। यदि आप अपने महाविद्यालय में हार्ड कॉपी जमा करने जाते हैं तो वहाँ पे आपको तीस रुपये शुल्क देने होंगे। यहाँ पर यूनिवर्सिटी के द्वारा एक नया नोटिस जारी किया गया है जो कि आपको जानना बहुत आवश्यक है। यदि आप इन्वायरमेंट यानी कि पर्यावरण की परीक्षा देना चाहते हैं तो उसको आप फर्स्ट ईयर में ही क्लियर कर लें। ठीक है, यदि आप नए स्टूडेंट हैं तो उसको प्रथम वर्ष में ही क्लियर कर लें। यहाँ पे दिया गया कि स्नातक स्तर के समस्त परीक्षार्थियों को प्रथम वर्ष में ही पर्यावरण अध्ययन की परीक्षा देना अनिवार्य है। ठीक है, पहले क्या होता था कि उसको तीनों ईयर में, यानी कि first year, second year, final year में से किसी एक ईयर में जो इन्वायरमेंट की सब्जेक्ट है उसको क्लियर करना होता था, लेकिन इस बार क्या है कि आपको प्रथम वर्ष में उसको क्लियर कर लेना होगा, ठीक है। और बीए बीएससी के परीक्षार्थी एक बार जो फर्स्ट ईयर में जिन विषयों का चयन किए हैं उन्हीं विषयों का जो है वो सेकंड ईयर और फाइनल ईयर में करेंगे, ठीक है। आपको विषय परिवर्तन करना, यहाँ पे आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा यदि आप फर्स्ट ईयर में जो सब्जेक्ट यूज़ किए हैं उसी को आपको फिल करना है, अन्यथा आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और साथ ही यहाँ पे आपको फॉर्म फिल करने के लिए गैप किया होगा तो गैप सर्टिफिकेट भी देना होगा, ठीक है। और यहाँ पे प्राइवेट के स्टूडेंट जिनके सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल सब्जेक्ट चुना होगा आपने, तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि आपको सबसे पहले अपने कॉलेज में अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा प्रायोगिक परीक्षा हेतु, उसके पश्चात आप अपना जो ऑनलाइन आवेदन है वो भर पाएंगे। और साथ ही जो प्राइवेट एमए एमएससी गणित परीक्षा में सम्मिलित होने चाहते हैं वो बीए बीएससी पर भी जो गणित सब्जेक्ट लिए होंगे तो ही आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। और इस प्रकार से चलिए आगे अब हम सीधा जो पाठ्यक्रम के संबंध में आवश्यक इंस्ट्रक्शंस है वो आपको बता दें। यहाँ पे न्यू कोर्स और ओल्ड कोर्स, प्रत्येक विद्यार्थियों को इसमें हर बार कंफ्यूजन रहता है, तो वो आप क्लियर कर लें। यदि आप स्नातक फाइनल ईयर के रेगुलर या प्राइवेट स्टूडेंट हैं तो आपको इस बार प्रथम बार परीक्षा में सम्मिलित हो रहे हैं तो वो न्यू कोर्स का चयन करेंगे, ठीक है। न्यू कोर्स का जो पाठ्यक्रम है उसके बेस पर ऐड जो अपने exam form है वो फिल करेंगे। और यदि आप सप्ली या एक्स स्टूडेंट हैं फाइनल ईयर के रेगुलर प्राइवेट, केवल फाइनल ईयर के लिए ही यह नोटिफिकेशन जारी की गई है, ठीक है, तो आप ओल्ड कोर्स से अपना जो एग्ज़ाम है वो दिला पाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे निवास प्रमाण पत्र, यानी कि यदि आप कबीरधाम, राजनांदगांव, बेमेतरा, बालोद, दुर्ग इस क्षेत्र के अलावा किसी और अन्य क्षेत्र से हैं तो आपको संबंधित मतलब जो दुर्ग संभाग में आता है, ठीक है, उसका निवास प्रमाण पत्र लगेगा तो ही आप आवेदन कर पाएंगे। अदर ज़िले से हैं बताए हुए निम्न अनुसार तो आप इस बार आवेदन नहीं कर पाएंगे दुर्ग विश्वविद्यालय में, ठीक है। यहाँ पे परीक्षा आवेदन पत्रों की जो कक्षाएं हैं उसकी शुल्क विवरण दिए गए हैं। यदि आप बीए बीकॉम के रेगुलर के लिए अप्लाई करते हैं तो ग्यारह सौ रुपये शुल्क है प्राइवेट के सभी कक्षाओं के लिए, ठीक है। दोबारा हम इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे। यदि आप किसी भी कोर्स में कोई भी कक्षा में अप्लाई कर रहे हैं प्राइवेट स्टूडेंट के लिए तो यहाँ पे जो शुल्क है वो सोलह सौ दस रुपये है, ठीक है। बीए बीकॉम के जो एक्स स्टूडेंट हैं उनके लिए ग्यारह सौ रुपये शुल्क है और यदि आप सुपर सप्ली के स्टूडेंट हैं तो आठ सौ बीस रुपये है, ठीक है। और बीएससी या बीएससी होम साइंस के स्टूडेंट हैं रेगुलर तो ग्यारह सौ तीस रुपये और जैसा कि हमने आपको बताया कि प्राइवेट के किसी भी कोई भी क्लास के स्टूडेंट हो तो सोलह सौ दस रुपये आपको यहाँ पे पे करना होगा। एक्स स्टूडेंट हैं तो ग्यारह सौ तीस रुपये और सप्ली के स्टूडेंट हैं तो एक हज़ार पचहत्तर रुपये। यदि आप बीसीए के स्टूडेंट हैं तो अट्ठारह सौ दस रुपये शुल्क है, एक्स स्टूडेंट हैं तो भी अट्ठारह सौ दस रुपये।
M A M com M S C गणित के प्राइवेट के स्टूडेंट हैं तो सोलह सौ दस रुपये। B Lib and information science regular के लिए यहाँ पे एक हज़ार पचासी। साथ ही बी ए बी एड कर रहे हैं या B S C B Ed कर रहे हैं तो यहाँ पे बी ए बी एड के लिए बारह सौ पचास रुपये और B S C B Ed के लिए बारह सौ अस्सी रुपये, ठीक है, रेगुलर स्टूडेंट के लिए। PG diploma in tourism and hotel management के लिए यहाँ पे ग्यारह सौ नब्बे रुपये जो आवेदन शुल्क है वो है, ठीक है। ये जो बताए हुए फ़ीस हैं वो यूनिवर्सिटीज़ का चार्ज है। इसके अलावा यदि आप किसी इंटरनेट कैफ़े वगैरह, शॉप वगैरह से अप्लाई करते हैं तो उनका चार्ज आपको अलग से पे करना होगा, ठीक है। और इस तरह से यहाँ पे और अन्य जो शुल्क आपको लगेंगे अपना हार्ड कॉपी जमा करने के समय वो इस प्रकार से हैं, स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे आपको जो माइग्रेशन शुल्क है, यदि आप छत्तीसगढ़ के अन्य बाहर बोर्ड से आकर के दुर्ग विश्वविद्यालय में फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो तीन सौ साठ रुपये यहाँ पे माइग्रेशन शुल्क देना होगा। यदि आप सब्जेक्ट परिवर्तन करना चाहते हैं और आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो एक सौ बीस रुपये, और यदि आप सरनेम चेंज करना चाहते हैं तो एक सौ अस्सी रुपये, और यदि आपने फर्स्ट ईयर में इन्वायरमेंट सब्जेक्ट नहीं दिया है और सेकंड ईयर फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं और देना चाहते हैं अपना इन्वायरमेंट सब्जेक्ट का एग्ज़ाम तो यहाँ पे एक सौ अस्सी रुपये आपको अलग से बताए हुए जो फीस है उसके अलावा अलग से उसमें एक सौ अस्सी रुपये ऐड हो जाएगा, ठीक है। और साथ ही त्रुटि सुधार के लिए जैसा कि आपको बताया गया कि यदि आप यूनिवर्सिटी जाके फॉर्म करेक्शन करते हैं तो ही आपको एक सौ बीस रुपये पे करना होगा, अन्यथा आप अपने महाविद्यालय में निःशुल्क जो अपना किसी भी तरह से फॉर्म का करेक्शन है वो करवा सकते हैं, ठीक है। आगे आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उसकी जानकारी दी जाएगी। और एक चीज़ और, यदि आप प्राइवेट स्टूडेंट हैं और हमारे चैनल में पहली बार आए हैं और अभी तक हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम आगे आपको प्रैक्टिकल एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन आएगी उसकी वीडियो आपको उपलब्ध कराएंगे। और चूँकि प्राइवेट स्टूडेंट को प्रैक्टिकल एग्ज़ाम की जो जानकारियाँ है वो प्राप्त नहीं हो पाती है, तो हम कोशिश करेंगे कि अपने वीडियो के माध्यम से आप तक उसकी इन्फॉर्मेशन पहुंचा सके। तो आप चैनल सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड होगी वो आपको प्राप्त हो जाए, ठीक है। साथ ही आप हमारी सारे वीडियोस देखते हैं और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी आगे नई अपडेट आती रहे वो आपको प्राप्त होते रहें।